अगर आपको पता चले कि आपकी पत्नी के बाद आप।
अब G20 वो कितना सक्सेसफुल रहा, ये एक अलग विषय है जो कि इंटरनेशनल रिलेशंस के परव्यू में आता है। उसके लिए हमारी डेडिकेटेड प्रोग्रामिंग और रिपोर्टिंग हुई है, आप उसको जाकर के देखिए। हम G20 का पॉलिटिक्स, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स डिस्कस यहाँ करेंगे netangari में, सिर्फ उतनी बात होगी यहाँ। सरकार का कहना है कि अच्छा खासा आयोजन हुआ है, देश का कद बढ़ा है और उस कद के बढ़ने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बड़ा अहम योगदान है, इसीलिए उनका उनको धन्यवाद भी दिया गया, उनके लिए प्रस्ताव पारित हुआ और उनका स्वागत भी हुआ बाद में जाकर के। दूसरी तरफ विपक्ष का ये कहना है कि जब इतनी बड़ी-बड़ी घटनाएं हो रही हैं, जे एंड के में आतंकवादी हमला हुआ जिसमें हमारे अफसर शहीद हुए, मणिपुर में एक पुलिस कर्मी हैं, अफसर हैं, उनको उनकी किलिंग हुई, उनको स्नाइपर शॉट लेकर के मारा गया और बाकी चीज़ें चल रही हैं, तो फिर कैसे स्वागत हो सकता है? आ, इस विषय पे हम दो लोगों के कमेंट्स चाहते हैं पैरेलल। सबसे हम चाहते हैं मौसमी मैम, पहले आप अपनी बात रखें और उसके बाद फिर हम निधि मैम आपके पास आना चाहेंगे।
जी देखिए, G20 का जब आयोजन हुआ, मतलब कि ये पूरा जो रनअप है वो उसमें आपने देखा कि किस तरह से सरकार ने अपनी तैयारियां की। सरकार लगातार इस बात को कहती रही कि हमने G20 जनता के बीच में पहुंचाया, तो G20 महज एक डिप्लोमेटिक फोरम नहीं रह गया, ये एक जन भागीदारी का फोरम बन गया और इसको हाईलाइट लगातार भारत सरकार करती रही।
हम्म।
वो इसलिए भी क्योंकि 2024 की उल्टी गिनती शुरू हो गई है निखिल, और सरकार ये भली भांति जानती है कि जहां तक राष्ट्रवाद का सवाल है या भारत के पासपोर्ट का वजन बढ़ने की बात है जो कि बार-बार प्रधानमंत्री कहते आए हैं, उस फ्रंट पे मजबूती से बीजेपी को अपना पक्ष रखना होगा।
राइट।
यही वजह है कि आप देखिए कि ज-, 60 शहरों में ये बैठकें हुई जो पूरे एक साल में हुई। अ, वहां पे जन भागीदारी के अलावा जो कल्चरल प्रोग्राम्स हैं ट्रेडिशनल तरीके से रखे गए, तो एक तरीके से एक बहुत बड़ा प्रचार और प्रसार का तंत्र बनके G20 सरकार के लिए इलेक्शन ईयर में उभरा और प्रधानमंत्री की ये एक विश्व गुरु की छवि को इंडिकेट करने की कोशिश बीजेपी की तरफ से थी। यही वजह है कि आप देखिए कि जब G20 हुआ तो उन 3 दिन तक विपक्ष भी खामोश था और मतलब कि फ्राइडे मेरे ख्याल से शुक्रवार को से पहले ही Congress की एक प्रेस वार्ता हुई थी।
हम्म।
उसके बाद 3 दिन तक, 4 दिन तक विपक्ष ने सिर्फ 2 मुद्दे उठाए। एक कि Bharat Mandapam में पानी भर गया, क्या यही G20 की तस्वीर है जो कि सुबह तड़के पानी भरा था, बारिश हुई थी आखिरी दिन।
जी।
और दूसरा, दूसरा मसला ये कि प्रधानमंत्री अपना जश्न मना रहे हैं बीजेपी ऑफिस में जाके, जबकि अनंतनाग में जो आतंकी हमला हुआ है, हमारे शूरवीर शहीद हुए। पर कुल मिला के सरकार की तरफ से कोई कोर कसर नहीं छोड़ी गई इसको जनता में संदेश भेजने की कि मोदी है तो मुमकिन है।
मैम आप इसे कैसे देख रही हैं? जैसे मौसमी ने भी कहा कि सरकार का प्रयास इसको एक डोमेस्टिक सक्सेस की तरह प्रेजेंट करना भी है। आईआर तो एक विषय है ही और इलेक्शन ईयर है, हम सब जान रहे हैं। और दूसरी तरफ विपक्ष इसको एक बाइनरी में बांटने की कोशिश कर रहा है कि अगर कोई चीज़ अनफॉर्चुनेट हो रही है जिसके अंदर हमारे जवानों की जानें जा रही हैं, तब आप कैसे सेलिब्रेट, आप इस बाइनरी में मानती हैं?
देखिए निखिल, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी भारत के लिए जब इंटरनेशनल स्टेज पे भारत कैसे अपने आप को पोजीशन करता है, वो सारी आंखें भारत के ऊपर थीं। और अगर आप देखें इवन Opposition के सारे चीफ मिनिस्टर्स जो डिनर होस्ट किया गया था, उसमें से एम के स्टालिन, Mamata Banerjee, हेमंत सोरेन सब दिखे एक मंच पे। हाँ, मतलब कुछ चीफ मिनिस्टर्स नहीं आए। तो पॉलिटिक्स पूरी हर तरीके से अगर देखा जाए तो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स भी विजिबल थी, लेकिन अगर देखा जाए तो ये मोदी सरकार के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी टू शोकेस कि क्या हमारी फॉरेन पॉलिसी है, हमारी क्या अचीवमेंट्स हैं, जो इलेक्शन से पहले, चाहे वो पांच राज्यों के इलेक्शंस हों इस साल या 2024 के इलेक्शंस हों, ये पूरी तरीके से भारत को ग्लोबल स्टेज पे एक सक्सेसफुल इवेंट होस्ट करके दिखाने की थी और पूरी तरीके से सरकार ने वो किया।
जी। हम्म। राइट।
क्या उसका किस तरीके से डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे फ़र्क पड़ता है, देखा जाए तो विपक्ष ने भी अपनी पूरी मंशा दिखा दी थी जब उन्होंने डिनर पे अटेंडेंस हुई, कुछ चीफ मिनिस्टर्स नहीं आए, पर वो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से शायद हट के सबको एकजुट दिखना चाहिए था, जो शायद कहीं ना कहीं कमी रह गई।
हम्म।
सुक्खू वहां पे पहुंच गए थे, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, और ये चल रहा था कि Congress ने Boycot कर दिया क्योंकि Kharge साहब को निमंत्रण नहीं दिया गया, तो मोदी है तो मनु है, इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर कही जा रही थी Congress द्वारा।
हम्म। हम्म।
तो सवाल ये था कि सुक्खू साहब कैसे पहुंच गए। तो बाद में हिमाचल में जब उनसे पूछा गया कि बाकी Congress के मुख्यमंत्री नहीं आए, आप के कंधे पर तो प्रधानमंत्री हाथ रखे हुए थे, तो उन्होंने एक जवाब दिया कि हमें अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा था प्रधानमंत्री से और हमारे प्रदेश को पैसे चाहिए, इसलिए हम वहां पे पहुंच गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर कहीं ना कहीं फिर वो Congress में भी बिखराव नजर आया कि एक सीएम आपका पहुंच जाता और बाकी नहीं पहुंचते।
आप प्लीज।
इसी से जुड़ी हुई बात यही है कि आ, सवाल उठते हैं Congress के लिए और मोदी सरकार के लिए। Congress के लिए क्या सवाल उठता है कि हर मुख्यमंत्री को इनवाइट किया गया, आपका india alliance है, केवल अब आप Congress नहीं, india alliance.
हम्म।
Mamata Banerjee एक दिन पहले पहुंच गई, क्यों? क्योंकि उनको डर था कि एक बार वीवीआईपी मूवमेंट शुरू हो जाए मैं पहुंच पाऊंगी या नहीं, तो वो दिल्ली एक दिन पहले पहुंच गई।
हम्म। उनको क्रिटिसाइज किया गया उसके लिए कि आपको इतनी जल्दी क्या थी आप।
हाँ, तो वहां अधीर रंजन चौधरी उनको क्रिटिसाइज करते हैं कि आप वहां क्यों पहुंची इतने जल्दी।
हम्म।
आ, आ, मौसमी ने सुखविंदर सिंह, सिंह सुक्खू की बात की। अब क्या है कि सुखविंदर सिंह सुक्खू और हिमाचल प्रदेश सरकार कह रही है कि जो वहां फ्लड्स हुए, बाढ़ हुआ है, उसे नेशनल आपदा आप घोषित कीजिए, नेशनल डिजास्टर घोषित कीजिए। आज प्रियंका गांधी जी ने भी, गांधी वाड्रा ने भी चिट्ठी लिखी है प्रधानमंत्री को। तो सुक्खू को आज जरूरत है केंद्र की। वहीं अशोक गहलोत और bhupesh baghel का कहना है हमारे यहाँ चुनाव है। अरे आपके यहाँ चुनाव है, लेकिन क्या आप एक दिन एक रात के लिए दिल्ली नहीं पहुंच पाते? इतने इतना बड़ा आयोजन हो रहा है, सभी मुख्यमंत्रियों को इनवाइट किया गया। अब सिद्धारमैया जी से के लोगों से बात हुई, उनका कहना है कि उनका कुछ और कार्यक्रम पहले से फिक्स था और यह भी कहना है कि Kharge जी को क्यों नहीं इनवाइट किया गया। तो देखिए विपक्ष भी बिखरा हुआ है, तो सवाल उठता है जब इतना बड़ा एक कार्यक्रम होता है जो देश का है तो फिर आप वहां क्यों नहीं पहुंचते? असलियत यह है कि कुछ कांग्रेसियों ने कहा कि हमें लगा ये देश का कार्यक्रम नहीं है, Modi जी का कार्यक्रम है, क्योंकि तस्वीरें सब कुछ Modi जी है, लास्ट मिनट में हमें इनवाइट किया गया है। तो ये जो opposition और सरकार के बीच में जो अविश्वास का एक माहौल है, खास करके Congress और, और बीजेपी के बीच में, इस वजह से जो टकराव है, जो हॉस्टिलिटी है, जो एक तरह से मैं कहूंगा एक नफरत हो गई है एक, एक दूसरे से जो नहीं हुआ करती थी। पॉलिटिक्स में आप प्रतिद्वंदी होते हैं, लेकिन इस तरह अब शशि थरूर का कहना है कि हमारी जो एक्सटर्नल अफेयर्स पार्लियामेंट्री कमेटी है उनको क्यों नहीं बुलाया गया। तो ऐसे कई लोगों की तकरारें हैं कि आपने डोमेस्टिक पॉलिटिशियंस को इनवाइट नहीं किया गया। लेकिन सवाल उठता है कि Congress वहां क्यों एकजुट होकर क्यों नहीं गई? उनके सारे मुख्यमंत्री जा सकते थे, एक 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 अच्छा मैसेज जाता कि सभी मुख्यमंत्री है। दूसरी तरफ ये जो तस्वीरें आप अभी दिखा रहे थे प्रधानमंत्री जी की, सवाल बीजेपी को भी उठता है कि जब जिस दिन आतंकवादी हमला हुआ और वो शुरू हुआ दिन में और दोपहर तक खबर आ गई थी कि तीन सीनियर ऑफिसर्स, एक मेजर, एक कर्नल और एक डीवाईएसपी के, के, की मौत हुई है। क्या आपको इस तरह का कार्यक्रम करने की उस दिन जरूरत थी? क्या आप एक दो दिन पोस्टपोन नहीं कर सकते थे? आप हमेशा लोगों को कहते हैं हम देशभक्त की पार्टी, हम नेशनलिस्ट पार्टी है, फिर इसकी क्या जरूरत थी? क्या केवल ये आप कह रहे थे ताकि आप डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, आपने G20 कर दिया, वो तो दुनिया के लिए था, लेकिन आप उसको उसकी एक तरह से किस तरह से डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में Modi जी को पर्सनालिटी कल्ट बढ़ाने में क्या कर सकते हैं? तो दोनों को सवाल है, क्या बीजेपी केवल पर्सनालिटी कल्ट पॉलिटिक्स करना चाहती है और विपक्ष जो है वो केवल विरोध के लिए विरोध करना चाहती है? मुझे लगता है G20 से ये दोनों चीजें आती हैं जो दोनों पक्षों को उसका जवाब देना चाहिए। मुझे साढ़े बारह बजे हमारे असाइनमेंट जो उस इवेंट को ट्रैक कर रहा था बीजेपी के, उसने कहा इवेंट कैंसिल है।
बीस मिनट बाद उसी का फोन आता है, नहीं अब इवेंट फिर से है। तो बीजेपी में भी मुझे लगता है दुविधा थी, इवेंट करना है किस लेवल पर करना है। तो दोनों को, विपक्ष और Congress और बीजेपी दोनों को सवाल पूछने चाहिए।
ठीक बात। और ये बहुत सारे चीफ मिनिस्टर्स की शिकायत रही है कि जब G20 के प्रोग्राम्स उनके इलाकों में हुए, उनके शहरों, उनके कैपिटल्स में हुए, तो उनको भी एयरपोर्ट पे गुलदस्ता नहीं देने दिया। अगर वो लैक ऑफ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, तो अगर आपको इनवाइट किया गया है, सारे चीफ मिनिस्टर को इनवाइट किया गया है, चाहे वो किसी भी पार्टी किसी भी फ्लैग के हों, तो आप एक दिन निकाल सकते थे, आपके दिल्ली में और भी काम हो ही जाते हैं। और आप आने के बाद you could have complained कि हमने आपके इनविटेशन को ऑनर किया लेकिन आपने हमको वो रिस्पेक्ट नहीं दी। लेकिन अगर आप वहां पे उस ग्रेस को नहीं रख रहे हैं तो फिर आपकी जो भी पोजीशन है वो थोड़ी कमजोर तो जरूर हो जाती है।